हाय, मैं हूँ योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के चलते आए दिन कई सारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ कोरोना वायरस से संक्रमित होते हुए नजर आ रहे हैं और न्यूज़ हेडलाइंस में बने हुए हैं। आए दिन कोई ना कोई सेलिब्रिटी की कोरोना वायरस पॉजिटिव टेस्ट होने की खबर सामने आ ही जाती है। हाल ही में जो सेलिब्रिटी कोरोना वायरस पॉजिटिव पाई गई वो हैं बॉलीवुड एक्ट्रेस Pooja Hegde. जी हाँ, Pooja Hegde के कई सारे फिल्में लाइंड अप हैं, चाहे वो राधे श्याम हो या फिर सर्कस हो। शूटिंग में काफ़ी बिजी चल रही थी Pooja Hegde. हाल ही में पूजा ने अपना टेस्ट कराया जो पॉजिटिव निकल कर आया है और इसकी जानकारी खुद पूजा ने अपने सोशल मीडिया, अपने इंस्टाग्राम स्टोरी द्वारा दी है और ये बताया है कि जो भी उनके कांटेक्ट में आए थे वो भी अपना टेस्ट करा ले। फिलहाल तो Pooja Hegde क्वारंटीन में है। रॉनी स्क्रूवाला अपने फिल्मों को लेकर नया बेंचमार्क सेट करते हुए नजर आते हैं। बता दें कि हाल ही में इस फिल्म की अनाउंसमेंट हुई है कि रॉनी स्क्रूवाला आरएसवीपी मूवीज़ जो है प्लान कर रहा है एक बहुत ही बड़ा फिल्म। ये कोलैबोरेशन होगा एक्ट्रेस rakul preet singh के साथ। ये एक वुमेन सेंट्रिक फिल्म बताया जा रहा है। ये कॉमेडी क्वर्की फिल्म है जिसमें रकुल एक बहुत ही अलग डिफरेंट किरदार निभाने जा रही हैं। ये ऐसी ही मूवी है जैसे आयुष्मान खुराना यूजुअली पिक करते हैं। इस फिल्म का टाइटल जो है अब तक सामने नहीं आया है, लेकिन ऐसा बताया जा रहा है कि rakul preet इस फिल्म में कॉन्डम टेस्टर की भूमिका निभाने जा रही हैं, यानी कि एक सेक्सिक्यूटिव की भूमिका निभाने जा रही हैं। फिलहाल तो वर्बली rakul preet ने इस फिल्म के लिए हाँ कर दिया है। जब से one of the most awaited film salman khan और disha patani की film Radhe your most wanted Bhai का ट्रेलर आउट हुआ है, तब से इस ट्रेलर में सबसे बड़ा हाईलाइट में रहा है सॉन्ग seeti maar. फाइनली आज ये गाना रिलीज़ हो गया है जिसमें हम एक सेलिब्रेशन देख सकते हैं, साथ ही में मूव्स भी देख सकते हैं disha patani के, जो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग और ग्रूवी लग रहे हैं। साथ ही साथ इस सॉन्ग के जो बीट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा पेपी है, जो एक perfect party song, dance song बताया जा रहा है ऑफ 2021। वहीं जब से ये गाना आउट हुआ है तब से इसको कई सारे व्यूज़ और कमेंट्स मिल रहे हैं YOUTUBE पर। बॉलीवुड एक्टर akshay kumar ने डोनेट किया rupees one crore to former cricketer turn politician Gautam Gambhir के फाउंडेशन को। संडे के दिन गौतम गंभीर ने इस चीज़ को ट्वीट किया और akshay kumar को thank you कहा उनके डोनेशन के लिए। गौतम गंभीर ने लिखा, every help in this gloom comes as a ray of hope. Thanks a lot akshay kumar for committing rupees one crore for food, meds and oxygen for needy. God bless. जिसके बाद akshay kumar ने इस ट्वीट का जवाब देते हुए कहा, these are really tough times Gautam Gambhir, glad I could help, wish we all get out of this crisis soon, stay safe.
इस वक्त कोविड नाइन्टीन का सेकेंड वेव इंडिया में आ चुका है, जो कि बहुत ही वर्स्ट सिचुएशन खड़ा कर रहा है कंट्री के सामने। साथ ही में जो कैपिटल है हमारे कंट्री का, उसके हर रोज़ ट्वेंटी थाउजेंड केसेस आ रहे हैं और गौतम गंभीर करंटली एमपी है ईस्ट दिल्ली कॉन्स्टिट्यूएंसी के, जहां इतने सारे बॉलीवुड स्टार्स अपना ओटीटी डेब्यू देते हुए नज़र आ रहे हैं या इस चीज़ की अनाउंसमेंट होती आ रही है आए दिन कि ये बॉलीवुड स्टार ओटीटी प्लेटफॉर्म पर डेब्यू करने जा रहा है। वहीं ऐसे रूमर्स आ रहे हैं, ऐसा बताया जा रहा है कि रणबीर कपूर भी अपना डेब्यू देने जा रहे हैं ओटीटी प्लेटफॉर्म पर नेटफ्लिक्स पर। हाल ही में नेटफ्लिक्स की एक छोटी सी क्लिप आउट हुई है जिसमें रणबीर कपूर को ये कहते हुए देखा जा रहा है कि नेटफ्लिक्स कई सारे शोज़ और मूवीज़ ऑफ़र करता है जो हर एज ग्रुप के लिए सही है और सारे एज ग्रुप इस चीज़ को एंजॉय कर सकते हैं। वहीं बीच में वो रुक जाते हैं और देखते हैं कि लोग अभी तो क्रिकेट में इंटरेस्टेड हैं, क्रिकेट के मैचेस देख रहे हैं, जिसके बाद रणबीर कपूर कहते हैं कि अभी तो आप सब बिज़ी हो, लेकिन आप सबको मैं क्रिकेट के बाद मिलूँगा। यहाँ वो हिंट करते हुए नज़र आते हैं कि वो भी नेटफ्लिक्स के अपकमिंग प्रोजेक्ट में नज़र आ सकते हैं। अब तक तो हमें पता चल ही चुका है कि बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ का फेवरेट हॉलीडे डेस्टिनेशन बन चुका है मालदीव्स। आए दिन कोई ना कोई सेलिब्रिटी को मालदीव्स में वेकेशन मनाते हुए देखा जाता है, लेकिन इस वक्त इंडिया कोरोना वायरस के सेकेंड वेव से गुजर रही है और बहुत ही बुरे क्राइसिस से गुजर रही है। लेकिन इन दिनों में भी जो बॉलीवुड स्टार्स हैं वो मालदीव्स में वेकेशन मना रहे हैं। स्टार्स जैसे कि टाइगर श्रॉफ, दिशा पाटनी, रणबीर कपूर और आलिया भट्ट को हाल ही में मालदीव्स के लिए रवाना होते हुए देखा गया और इसी के चलते इंटरनेट पर बवाल मच चुका था। इन सेलिब्रिटीज़ को ट्रोल किया जा रहा था कि हमारी कंट्री क्राइसिस से गुजर रही है और आप वेकेशन मना रहे हो और वेकेशन के पिक्चर्स शेयर कर रहे हो, जिसके बाद रणबीर कपूर, आलिया भट्ट, टाइगर श्रॉफ और दिशा पाटनी अब घर वापस आ चुके हैं। क्योंकि उनको इतना ट्रोल किया गया, इसीलिए वो फटाफट अपना वेकेशन ख़त्म करके घर वापस लौट आए हैं। आए दिन बॉलीवुड एक्टर अभिषेक बच्चन ट्रोलर्स को मुंह तोड़ जवाब देते हुए नज़र आते हैं। वहीं बता दें कि हर एक स्टेटमेंट, हर एक ओपिनियन जो एक यूज़र लिखता है, अभिषेक बच्चन उसे पढ़ते हैं और अगर उन्हें लगता है कि इसको रिस्पॉन्ड करने की नीड है तो वो उसे ज़रूर रिस्पॉन्ड करते हैं। हाल ही में अभिषेक बच्चन ने ये ट्वीट किया था कि वो वर्चुअल हग्स दे रहे हैं अपने फैंस और फॉलोअर्स को, और साथ ही में उन्होंने बोला कि हैशटैग मास्क ऑन, जिसके चलते एक TWITTER यूज़र ने लिखा कि काश आप हग से ज़्यादा दे रहे होते, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन की कमी है, बेड्स की कमी है और लोग मर रहे हैं, सिर्फ हग्स इनफ नहीं है। जिसके जवाब में अभिषेक बच्चन ने कहा कि जस्ट बिकॉज़ कि मैं सोशल मीडिया पर ये सब डाल नहीं रहा, इसका मतलब ये नहीं कि मैं हेल्प नहीं कर रहा हूँ। मैं अपना बेस्ट दे रहा हूँ और ये सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा सैड है। सोचा कि कुछ पॉजिटिविटी और लव शेयर कर पाऊँ। साउथ के सुपरस्टार नागार्जुना वेल नोन है नॉर्थ में भी। नॉर्थ में भी उनके कई सारे फैंस हैं। हाल ही में नागार्जुना की एक latest action thriller flick release हुई नेटफ्लिक्स पे, जिसका नाम है वाइल्ड डॉग। बता दें कि जब से ये फिल्म नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हुआ है तब से टॉप टेन ट्रेंडिंग पर बना हुआ है नेटफ्लिक्स इंडिया में। वहीं बता दें कि क्रिटिक्स के साथ साथ ऑडियंस भी इसे काफ़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे रही है। अब जबकि ये नेटफ्लिक्स पर आ चुका है तो इसे कई सारे वॉचेस भी मिल रहे हैं और ऑल ओवर इंडिया ऑडियंस इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रही है। वाइल्ड डॉग जो फिल्म है वो ट्रू इवेंट्स पर बेस्ड है, ट्रू इवेंट्स से इंस्पायर्ड है। Bravery of officers of National Investigation Agency, जिन्होंने कई सारे मिशंस जो हैं उसे फॉलो किए थे और सक्सेसफुल हुए थे, वही इस फिल्म में दर्शाया गया है। हाल ही में अर्जुन कपूर और rakul preet singh की फिल्म सरदार एज ग्रैंडसन की अनाउंसमेंट हुई थी और इसका ट्रेलर भी हाल ही में सामने आया है, जिसमें हम rakul preet singh, अर्जुन कपूर को देख सकते हैं। साथ ही साथ इस फिल्म में जॉन अब्राहम, अदिति राव हैदरी और नीना गुप्ता भी नजर आने वाली हैं। बता दें कि इस फिल्म का एक गाना आउट हुआ है जिसका नाम है जी नहीं करदा। ये सॉन्ग यूट्यूब पर आउट हुआ है, जिसमें हम rakul preet और अर्जुन कपूर को पंजाबी बीट्स पर भांगड़ा और डांस करते हुए देख सकते हैं और साथ ही साथ इस पूरे सॉन्ग को एंजॉय करते हुए देख सकते हैं। इस गाने को गाया है पंजाबी सिंगर जस मानक ने। अब तक ऐसे कई सारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ हैं जिन्होंने सोशल मीडिया को क्विट कर दिया है अलग-अलग रीजंस के चलते।
वहीं बॉलीवुड एक्ट्रेस वारीना हुसैन ने भी सोशल मीडिया को क्विट कर दिया है। जी हाँ, वरीना ने बताया कि वो सोशल मीडिया क्विट कर रही हैं, लेकिन
वो सोशल मीडिया के जो अकाउंट्स है उसे डिलीट नहीं कर रही है। उनका जो अकाउंट है वो अभी भी ऑन होगा, अभी भी एक्टिव होगा, बस उनकी जो टीम होगी उनके अकाउंट्स को मैनेज करेगी। वो खुद अपने अकाउंट्स को मैनेज नहीं करेंगी और वो सोशल मीडिया पर एक्टिव भी नज़र नहीं आएंगी।
इसी के चलते वारीना ने कोई खास वजह नहीं दी कि उन्होंने सोशल मीडिया क्यों क्विट किया, लेकिन वहीं फैंस को ऐसा लगता है कि वारीना बहुत जल्द सोशल मीडिया ब्रेक से वापस आ जाएंगी और एक्टिव नज़र आएंगी।
आज के लिए इतना ही। लेटेस्ट Bollywood News और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.